जन सुराज के संयों जग और पूर्व में चर्चित चुनावी रणनीतिकार रहे प्रशांत किशोर ने एक बड़ा खुलासा करके सब को चौका दिया है दरसल बिहार में 13 नवंबर को होने वाले चार विधानसभा सीटों के उपचुनाव के दोरान एक जन सभा में उन्होंने ये बात खुल कर कह डाली कि जब वो चुनावी रणनीतिकार की भूमिका में रहे थे तब वो किसी भी पार्टी या नेता को एक चुनावी सलह देने के लिए 100 करोड रुपए गया उससे ज्यादा की कीमत फीश के तौर पर वसूलते थे प्रशांत किशोर के इस खुलासे ने राजनितिक हलकों और मीडिया में चर्चा का माहौल गर्म कर दिया है प्रशांत किशोर ने कहा है कि प्रशांत किशोर की बनाई हुई सरकार दस राज्यों में चल रही है उन्होंने इस बयान से ये साफ कर दिया है कि उनकी सलाह की कीमत और उनका अनुभव उन्हें आर्थिक रूप से मचबूत बनाता है जन सुराज पार्टी के प्रमुक होने के बावजूत प्रशांत किशोर ने ये भी कहा कि उनके पिछले काम ने उन्हें वित्य रूप से आत्म निर्भर बनाया है वो अपने अभियान के लिए दो साल तक टेंट और तंबू लगा कर काम कर सकते हैं और फिर किसी एक चुनाव में जाकर किसी भी पार्टी को सलह दे कर एक ही दिन में उनका पूरा खर्च भी निकाल सकते हैं उन्होंने ये भी बताया कि उनकी रणनीती और उनके अनुभव का महत्व कितना ज्यादा है इस बयान ने राजनतिक विशलेशकों और विरोधियों के बीच चर्चाओं को जन्म दे दिया है समर्थकों का मानना है कि ये प्रशांत किशोर की इमानदारी और आत्मविश्वास को दर्शाता है जबकि कुछ लोग इसे एक रणनीती के रूप में देख रहे हैं जिससे वो अपने समर्थकों में विश्वास और उत्सा बढ़ा सके इसके अलावा 100 करोड रुपए जैसी बड़ी फीस की बात करना उनकी ब्रैंड वैल्यू और उनके काम की उच्च मांग को दर्शाता है प्रशांत किशोर का ये खुलासा उस समय आया है जब उनकी जन सुराज पार्टी पहली बार चुनावी मैदान में उतरने जा रही है उनका ये बयान उन आलोचकों के लिए भी करारा जवाब माना जा रहा है जो अक्सर प्रशांत किशोर के वित्तिय संसाधनों पर सवाल उठाते हैं वैसे आपको बता दें कि बिहार की चार सीटों बेला गंच, इमाम गंच, रामगर और तरारी सीट पर जन सुराज के उमीदवार मैदान में उतारे गए हैं ऐसे में प्रशांत किशोर का ये बयान उनके अभियान को और भी खास बना रहा है कुल मिलाकर प्रशांत किशोर का ये ताजा खुलासा न केवल उनके अभियान की मजबूत नीव को दिखाता है बलकि ये भी बताता है कि वे राजनिती में एक अलग और प्रभावशाली भूमी का निभाने के लिए तैयार है उनके इस बयान से जन सुराज पाजी के अभियान को नया दृष्टिकोन मिल गया है और राजनिती में उनकी जगह को और मजबूत किया है